कर लिए हैं हम जा रहे कुलाबा की तरह फाइनली हमने हमारा एक्जॉस्ट कट कर दिया है तो हेलो गाईस विलकम तो पोलो मोटर्स मेरा नमें प्रतम शर्श्च और मैं फिर आगे एक नहीं व्लोग के साथ तो दो आज की इस व्लोग में हम हमारी एग्जिट का जो स्टॉक एक्जॉस्ट उसे मोडिफाइब करना वाले एक्चली हमारी बाइक में अल्रेडी एक आफ्टर मार्केट एक्जॉस्ट लगा हुआ है और वह काफी ज्यादा लाउड है और उससे हम लीगल नहीं कंसिडर कर सकते हैं तो हमारा स्टॉक एक्जॉस्ट अपस लगाने वाले बट थोड़े ऑल्टरेशन के साथ जो हमारा यह स्टॉक एक्जॉस्ट है इससे हम थोड़ा अल्टर करेंगे हैं और यह थोड़ा लाउड हो जाएगा हमने पहले भी इससे मॉडिफाइग किया हुआ है यहां से कट कर द वापिस टॉक पर जाने का मन कर रहा है तो चलिए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं हमारा है यह पट्टी यहां से कट गया है सो गाइस फाइनली हमने हमारा एक्जॉस्ट कट कर दिया है यह चेक करो गाइस अच्छा स्मूध कर दिया है थोड़ा शार्प है मतलब हात वात कट यह रहा हमारा मफलर तो काफी ज्यादा वेट हमने रिड्यूस कर दिया है यह काफी लाइट हो गया अभी यह चेक करो यह इतना बड़ा दब्बा देखता है बट मैंने जब फ्लैस मारा अंदर तो अंदर कुछ भी नहीं है मैं रुको आपको फ्लैस चालू करके दिखाता यह चेकर अंदर पूरा होलो है यह जो है यह साइड वाला यही दर तक कंटीनु हुआ है बाकि यह पूरा डबा तो खाली है मुझे लगा अंदर कुछ रहेगा नीडेट बट यह तो खाली है तो काफी वेट कम कर दिया है अभी हमारा जो एक्जास्ट है वह बाडी लाइन से बाहर नहीं आएगा अब यह तो वेस्ट ही है इसे रख देंगे हम संभाल के कभी इन फ्यूचर नीडेड हुआ तो कि मुझे पता नहीं है इसका साउंड कैसा होने वाल है तो देखते अभी अगर साउंड बहुत वियर्ड रहा तो हम वही मॉफलर वापस लगा देंगे ऐसे भी मॉफलर का अलाइनमेंट गया था जब मैं गिर गया था तो वह सुइंगाम को टच हो रहा था तो उसे कट वा नहीं था तो लेट सी जो भी रहेगा आपको देख जाएगा वीडियो में यह चेक करो यह रही हमारी एबसेड एंड यह रहा हमारा एक्जास तो अभी अभी इस एक्जास को भाई-बाई कह देते हैं हम यह बाइक को लेकर जा रहे हैं अभी मनोर के पास में हमारे फ्रेंड का ग्रेज है महाँ पर इसे इधर फेट कर देंगे तो चले निकलते अभी तो गाईज अभी फ्यूल अब कर लिए हैं हम जा रहे कुलाबा की तरफ है साउंड सुना देता हो अभी गाड़ी का तो गाईज यह इसका साउंड है काफी लाउड है अभी तो इधर आवाज नहीं कर सकते मैं एक्चली पेट्रोल बंप हो तो पॉब्लिक को प्रॉब्लम ना हो तो यह इसका लाउडनेस है लोवर आर्पीम पे दो अजार तीन अज जाएगी एकाड़ी तो गाईज फाइनली हम पहुच गए मनवर के यहां पर एंड यह हमारी बाइक यह हमारा हेलमेट और यह दा मनवर यह उसका गहराज है तो गाईज कुलाबा में मनवर वन अफ़ बेस्ट है सर्विसिंग रिपैर एंड जो भी काम रहे यह उसका पैसेज है पूरा तो बेसिक सर्विस या रिपैरिंग या कुछ भी काम रहा बाइक बाइक्स के रिलेटेट तो इसके पास आ सकते आप लो तो गाईज यह हमारा एक्सास निकल चुक रहा है यह चेक करो काफी लाइट वेट है इससे परफॉर्मेंस टॉपेंट अच्छा हो गया था तो यह लगा रहे है अभी स्टॉक वाल एक्सास जैसे हमने कट कर दिये तो देखते अभी क्या सिन है इसका मफलर कम हो गया तो क्लीन दिख रही है एंड वेट भी रिडियूस हो गया प्लस यहां का एक नट रही गया लगाने क्योंकि इसके पीछे हमारा थोड़ा फेटिंग आया बें तो वह साइड के नट पे यह एक्सास का दो नट है इस पर ही है बट काफी क्लीन दिख र है तो साउंड नमारा दोनों के बीच का आगया एक्चली जो ड्यूक टूफिफ्टी का मफलर निकलने के बाद जैसा लगता है वैसा ही दिख रही है तो यह एक्जोस्ट को हम कर देते हैं बाइबाइब इस पे चलाएंगे इसको लो रेव्स पे ज्यादा साउंड नहीं द चाहिए है ऐसा है तो गाइस हमारे एक्जोस्ट फिट हो गया लेकिन मनोर जो है वह इतना प्यार करता है वह थोड़ा वह तेक्स का साम जो है मेरी गाड़ी में हो फुदी देखकर कर रहे हैं उसका चेन लूज था एंड कॉन सेट लूज का क्लच का सेटिन थोड़ा पूरा काम हो गया है यह चेक करो दूर से कितना अच्छा दिखता है यह रहा हमारा एक्जोस्ट मुझे एनस की तरह वह अंदर चीए था बॉड़ी लाइन के तो मैंने वह कट कर दिया और गाड़ी का बेस काफी बढ़ गया है प्लस दिखने भी काफी अच्छा हो गया क्य अब इसका साउंड जो है गाड़ी नियूट्रोल कर लेता हूँ यहां हाँ गाड़ी बैकफायर अच्छा कर रही है और मुझे साउंड अच्छा लगा वीडियो में मालूम नहीं आपको उत्ता क्लियरली सुनाई दे रहा है या नहीं दे रहे बट मुझे तो काफी अच्छी चाहिए आपको तो मैं मेरे साइट से आप लोग को इसका ही सजेस्ट करूंगा यह आप कुलाबा में आकर कभी यह ससुन डॉक जो है उसके एक्जक सामने यह लेफ्ट साइट वाला दुकान जाहां यह एक साइट का बोड लगा है ना यह कॉर्णर में अच्छली यह जो डेली डेली यूज जो गाड़ी आती है उसके काम के लिए तो बेस्ट है मेरे बरुसेता आप लोग यहां आना ओनेस्ली काम अच्छा करके देगा और यह हमारा आज का काम फटाफट हो गया है उसने मेरा बागी सब माइनर काम जीग कर दिया मैंने चेन लिउप नह हमारा जो इंडिगेटर बन था हमारा जो इंडिगेटर बन था उसके लिए उसने प्लग दे दिया तो वह भी लगा देंगे हम तो आज का व्लोग हम यहीं पर खतम करते कल के दिन में आएंगे कोई नई चीज लेकर तब ते के लिए सब्सक्राइब करता दाट सेट हरो हुआ है